आज के वीडियो में जो हम लोग LED देखने वाले हैं ये 12 वोल्ट का डोम LED, इसको डोम LED बोलते हैं क्योंकि ये डोम के जैसा लगता है, ठीक है। तो इसे हम लोग यूज करने वाले हैं। और ये हमारा Pixel led का Stair controller है जिसमें कि दो सेंसर लगे होते हैं, एक नीचे के लिए एक ऊपर के लिए। अब इसमें क्या है कि आपका सेंसर का लेंथ जो वायर का होता है इतना ज़्यादा नहीं होता, तो मैंने एक एक्सटर्नल वायर यूज कर ली है जो कि 3 कोर का है, जिसके अंदर 3 वायर है। तो मैं एक नीचे सेंसर को कनेक्ट करने के लिए यूज करूँगा। और यहाँ पे मैंने 12 वोल्ट का पावर सप्लाई यूज किया है जो कि ये 25 LED को चलाने के लिए सफिशियंट है। अब चलिए इसके कनेक्शन की ओर देखते हैं कि इसका कनेक्शन कैसे करते हैं। अब जो है हम लोग इसके वायरिंग को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने क्या किया है, इस वाले LED को मैंने ऐसे ही सैंपल के लिए टेस्टिंग पर्पज़ से ऐसे ही मैंने टेप से चिपका दिया अपने स्टेयर के ऊपर, ठीक है। ये हमारा कंट्रोलर है, इसके अंदर दो सेंसर लगे हैं। पहले नंबर पे जो सेंसर है हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिए रेलिंग पे। दूसरा नंबर का सेंसर के लिए मैंने एक्सटर्नल वायर यूज किया है जैसा कि मैंने आपको दिखाया था, और इसको जो है ऊपर जा कर के हमने कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये आपका 12 वोल्ट होता है और ये 5 वोल्ट होता है। हमने LED 12 volt की लगा रखी है तो इसलिए जो है हमने 12 वोल्ट पे कनेक्ट कर दिया यहाँ पे। और जो है हमने इसको पावर देने के लिए LED के पहले वाले वायर से कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। उसके बाद जो है आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आप जब स्टेयर पे सेंसर लगाते हैं, मान के चलिए हमने ये सेंसर लगाया, तो अगर आपके जो सेंसर NPN type के हैं तो उसमें जब आप हैंड लाएंगे तो उसके LED glow करेंगे। कई बार क्या होता है कि जैसे ये हमारा सेंसर से डिस्टेंस लगभग 1 मीटर का है, ठीक है, तो ये आपके LED glow नहीं करेंगे। अगर आपका डिस्टेंस जो है थोड़ा कम रहेगा तो आपको सेंसर की सेंसिटिविटी सेट करनी पड़ेगी। जैसे मान के चलिए ये हमारा यहाँ पे डिटेक्ट कर रहा है, ठीक है, तो अगर मुझे सेंसिटिविटी कम करने हैं तो यहाँ पे मैं पीछे जो स्क्रू दिया हुआ है इसे ट्यून कर लूँगा अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर आप ट्यून नहीं करेंगे तो ये आपका जलता रहेगा, तो इस बात का तो ज़रूर ध्यान रखना है आपको इंस्टॉल करते समय, ठीक है। आइए मैं ऊपर के भी सेंसर को दिखा देता हूँ। इसके बाद हम लोग इसकी सेटिंग को देखेंगे। तो हमने यहाँ पे एक सेंसर लगा रखे हैं और जो मैंने एक्सटर्नल वायर लाए थे इससे मैंने कनेक्ट कर लिया है, ठीक है। कनेक्ट करके मैंने ये कर दिया। अब इस कंट्रोलर की सेटिंग कैसे करनी है उसको अभी हम लोग देखने वाले हैं। कंट्रोलर की सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करने होंगे, ये वाले बटन को प्रेस करने होंगे। ये वाले बटन को प्रेस करेंगे तो आपका जो ये LED blink करने लगेगा। अगर पीछे की साइड देखेंगे तो एक LED लगते हैं, वो ब्लिंक करने लगता है, जो कि एक हॉटस्पॉट नेटवर्क क्रिएट हो जाता है। उसके बाद जो है आपको ये LED stair नाम का जो नेटवर्क आएगा उससे कनेक्ट कर लेने हैं। पासवर्ड आप देख पा रहे हैं कि इसके ऊपर लिखा है 1234 1234। उसके बाद वाईफाई से कनेक्ट होने के बाद जो है आपको ये आईपी गूगल क्रोम में सर्च करने हैं 9.9.9। तो हमने वाईफाई से कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पे जो है हम ये आईपी सर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा वेब पेज ओपन हो जाएगा। इस वेब पेज में जो है हम लोग इसकी सेटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो टाइप के सेटिंग्स हैं। तो अभी जो है हम लोग स्टेप बाय स्टेप हमने लगा रखा है। एक स्टेप में लगभग 3 LED consume हुए हैं। तो हम जो है यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप सेटिंग पे क्लिक किया हमने और यहाँ पे हमारे छोटा स्टेयर है तो इसमें मात्र 8 स्टेप्स हैं और एक स्टेप में 3 LED है, तो हमने 3-3 फिल कर रखा है। उसके बाद जो है आप ये सब फिल करने के बाद जो है चेक पे क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं। तो देखिए हमारा चेक पे क्लिक किया तो मैंने सारे LED चल गए, ठीक है। उसके बाद जो हमारा सेंसर टाइप है, सेंसर टाइप 2 है हमारा, ये वाला सेंसर है, ठीक है। NPN type sensor है। तो यहाँ पे जैसे आपका NPN sensor होगा तो यहाँ पे हाथ लेके आएंगे तो ये आपका LED glow होगा। अगर PNP type होंगे तो जब आपके कोई भी ऑब्स्टिकल नहीं होंगे तो वो LED जलता रहेगा और कोई हाथ लेके आएंगे तो LED of हो जाएगा। तो ये हमारा NPN type का सेंसर है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये टेस्ट हो गया। उसके बाद जो है आपको डिले सेट करने हैं। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप का क्या डिले होगा, मैं 300 सेट कर देता हूँ अभी फ़िलहाल। और उसके बाद जो है आपको सेव सेटिंग पे क्लिक करने हैं। सेव सेटिंग पे क्लिक करने हैं। सेव सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप जो है LED test करने के लिए ब्राइट पे क्लिक करेंगे तो आपके LED चलेंगे। तो जैसे मैं ब्राइट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारे सारे LED चल रहे हैं। LED test हो गया। इसके बाद चेक सेंसर पे क्लिक करना है। अभी देखिए दोनों सेंसर 0 0 रख रहे हैं, आ रहे हैं। उसके बाद इसके ऊपर हाथ ला करके फिर आप चेक सेंसर पे क्लिक करेंगे, जैसे मैं करता हूँ अभी। तो यहाँ पे देखिए एक सेंसर 1, यहाँ पे हाथ लाना, जैसे मैं यहाँ पे देखिए हाथ डाल रहा हूँ तो यहाँ पे हमारा एक सेंसर चेक हो गया। तो LED और सेंसर आप यहीं पे चेक कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा छोटा सा सीढ़ी था तो इसमें मेरे से पतले वायर से काम हो गया, एक एडाप्टर से काम हो गया। अगर नंबर ऑफ LED ज़्यादा है तो आपको पावर सप्लाई हेवी लगाना होगा और वायर भी मोटे लगाने होंगे, ठीक है। ये सब सेट होने के बाद जो है आप सेव एंड रिबूट पे क्लिक करेंगे और जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैं सेंसर पे हाथ ला रहा हूँ तो यह हमारा LED चलना चालू हो गया। और यहाँ पे जो डिले हमने सेट किया हुआ था यहाँ पे 5 सेकेंड के बाद ये स्टेयर ऑटोमेटिक ऑफ होना चालू हो जा रहा है। अब उधर से कोई जैसे आएंगे तो वो वाले सेंसर भी वर्क करेंगे।
जैसे यहाँ पे देखिए ये कोई गया ऊपर तो ये सेंसर चल रहे हैं। अब ये 5 सेकेंड के बाद ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। तो उसके बाद उधर से भी लाइट, ठीक है। अब देखिए उधर से कोई आ रहे हैं तो ये हमारा लाइट चलना चालू हो गया। एकदम सिंपल सा है। मैंने 25 LED पे छोटा सा प्रोटोटाइप बनाया है। बहुत सारे लोग इंस्टॉल करते हैं तो उनको जो है इलेक्ट्रीशियन से इंस्टॉल करवाना चाहिए, क्योंकि जिनको पिक्सल LED के बारे में पता नहीं है वो सही से इंस्टॉल नहीं कर पाते हैं। तो आप इंस्टॉलेशन के समय ध्यान रखिएगा। सबसे सिंपल वाला ये प्रोसेस था। उसके बाद दूसरा प्रोसेस होता है स्टेप बाय स्टेप वाले में, जिसमें कि हम लोग यहाँ पे LED लगाते हैं, ठीक है। तो उसका भी वीडियो मैं डाल चुका हूँ। और आपको जो है ईजी वे में काम करना है तो आप इस टाइप का सिंपल वाला कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। मैंने ये LED मेरे पास था तो मैंने प्रोटोटाइप के लिए बनाया। बाकी आप LED strip use करें ताकि थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने के लिए। तो होप सो दोस्तों आपको ये समझ में आया होगा कैसे इंस्टॉल करते हैं।